हत्यार की बरामदिगी मामली में सजा काट रहे आरजेडी विधायक अनन सिंग की आज पटना के सिविल कोट में पेशी हुई हैरानी की बात ये रही कि अनन सिंग को पेशी स्टर्चर पर कराई गई जेल करमी अनन सिंग को स्टर्चर पर लेकर कोट पहुँचे यह देख अनन सिंग के करीबी माने जाने वाले बंटू सिंग समेट अन्य समर तक भड़क गए और नितीज सरकार और मुख्यमंद्री इंदीश कुमार को जम कर कोसा सब्सक्राइब नितीज सरकार जैसे परमेशर मुख्या और राजों सिंग को मरवाया है उसे अनन्त बाबू को भी मारने का परियास कर रहा है चुनाव से पहले भी उसने परियास किया था मारने का मगर आज अगर बिधायक जी चुनाव जीत गए तो अब इन लोग को कुछ नहीं बुझा रहा है तो मानिय बिधायक जी को जमीन पर रखा गया है एक्स्टेक्चर ये बरदास से बाहर का चीज हो रहा है कि ये सरकार ऐसी दोगला नीटी क्यों कर रही है मैं नीटी इस कुमार जी को चेताब नी दे देना चाहता हूँ और उनके सांसदों को कि ये नीटी आप खतम किजिए अगर किसी को आप चाहते हैं कि ऐसे करके हम अपने पैरों में गिराने के लिए तो ये बरमर्सी है जिसका नाम है अनंग सिंग समझ गया है ये नकिसी के पैर पर गिरा है और ये नकिरेंगे हम लोग आज तक कोट का सम श्रमान करते रहे हैं मगर ये सरकार जबरदस्ति लाकरके और विधायक जी को परसांद करने का काम किया है ख़्म ने डूलने से माला क्या कि कुछ भी इनको हो सकता है मगर मान्य बिधायक जी के लिए ये लोग कितना परसानिक हैं जमीन पर लेटा है आप लोग मिदिया बंधू को भी सटने नहीं दिया जा रहा था मेरे साथ धक्का मुक्की की गई मेरे साथ धक्का मुक्की की गई जबकि मैं मान्य बिधाय जी के पास जा सकता था मेरे साथ में जाना था मुझे मगर रोग दिया गया फिर बाद में बोलाया गया मैं ये चैलेंज करता हूं कि ये बहुत बड़ा अंदोलन के रूप में होगा निती जी और ललन सिंग आपको बता दें कि पटना के बेरू जेल में बंद बाहु बली विधायक अनन सिंग की तबेत खराब चल रही है अनन सिंग इन दिनों कमर दर्द और गर्दन की दर्द के साथ साथ अन्य कई विमारियों से परिशान चल रही है ऐसे में इलाज के लिए उनको एमस में भरती कराया गया था लेकिन पांच दिनों के इलाज के बाद उन्हें वापिस जेल भीज दिया गया वहीं आज कड़ी सुरक्षा के बीच इस चचर पर लेटा कर उन्हें पेशी के लिए कोट में लाया गया नियूस डेक्सक झाल